जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए गुड न्यूज है। जितने भी जम्मू कश्मीर के लोग ये इंतजार कर रहे थे कि लोकसभा चुनाव हो गए, काउंटिंग हो गई, कौन जीता कौन हारा ये भी पता चल गया, लेकिन अब हमें Assembly Elections जो हैं वो कब देखने को मिलेंगे? तो मैं उन तमाम लोगों के लिए बता दूं कि आप लोगों के लिए अच्छी खबर है, क्योंकि यहाँ पर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने जो है वो साइन दे दिया है कि जम्मू कश्मीर में असेंबली यानी विधानसभा चुनावों की तैयारियां शुरू हो चुकी हैं। एक खबर गर्दिश कर रही है जिसमें साफ तौर पर यह कहा गया है कि जितनी भी अनरिकग्नाइज्ड पॉलिटिकल पार्टीज हैं या जितने भी अनरिकग्नाइज्ड कैंडिडेट हैं वो Assembly Elections में पार्टिसिपेट करने वाले हैं, उन्हें सिंबल जो है वो आवंटित किए जाएंगे, लेकिन उसके लिए पहले आप लोगों को एप्लीकेशन सबमिट करना होगा। यानी छुपे हुए अंदेशों में ये इशारा साफ तौर पर दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर इलेक्शन कमीशन जो है वो जम्मू कश्मीर में Assembly इलेक्शन कराने की तैयारियां जो है वो अंदर से शुरू कर रहा है। यानी अभी ये खबर जो है वो अंदर की है और तमाम लोगों को कहा है कि आप आइए, आप अपना जो है वो सिंबल और अपना नाम, अपना जो भी एप्लीकेशन फॉर्म है वो आप जमा कराइए। सबसे पहले जम्मू कश्मीर के तमाम लोगों को बहुत बहुत मुबारक हो। उन लोगों ने बहुत सब्र किया और उनके सब्र का फल जो है अब उन्हें मिल रहा है। आपने देखा कि जम्मू कश्मीर में पहले तो चुनाव हो ही नहीं रहे थे और जम्मू कश्मीर के लोगों ने कहा अरे भैया हम कोई देश के बाहर के लोग थोड़ी ना हैं, यहाँ पर चुनाव होने चाहिए। यानी 5 अगस्त 2019 के बाद का वो दिन था जब जम्मू कश्मीर के लोग ये तरस कर रह गए थे कि हम कब वोट डालेंगे, हम कब अपने अंगूठे का, अपने वोट का इस्तेमाल कर कर अपनी चुनी हुई सरकार चुनेंगे। लोगों ने वोट डाला। तमाम आपको बता दें कि 5 लोकसभा कॉन्स्टिट्यूएंसीज जो हैं वो जम्मू कश्मीर में हैं। उन तमाम कॉन्स्टिट्यूएंसीज पर जो है वो चुनाव हुए, लोगों ने वोट दिया। 4 तारीख को काउंटिंग हुई, 2 सीटें बीजेपी ने जीती, 2 एनसी ने जीती और 1 जीत गए इंजीनियर रशीद। लेकिन फिलहाल के लिए अब तमाम उन लोगों के लिए गुड न्यूज है कि विधानसभा चुनाव जिस तरह से होने वाले हैं, अब बताया ये जा रहा है कि जिस तरह से लोकसभा चुनावों में लोगों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया, लोग विधानसभा चुनावों में भी हिस्सा लेंगे। लेकिन आपको सुप्रीम कोर्ट का वो वर्डिक्ट याद करना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा था जब आर्टिकल 370 यानी दफा 370 पर यह डिसीजन सुनाया गया था कि वो एक टेम्पररी प्रावधान है, जम्मू कश्मीर में अब लौटकर वापस नहीं आएगा। लेकिन हाँ, क्या हो सकता है, जम्मू कश्मीर को स्टेटहुड का दर्जा मिल सकता है और ये स्टेटहुड का दर्जा देने के लिए सितंबर 30 2024 से पहले पहले कहा गया था कि सुप्रीम कोर्ट ने कि आप जम्मू कश्मीर में चुनाव कराइए। हालांकि अमित शाह जी ने संसद में बहुत बार कहा कि हम जम्मू कश्मीर के लोगों को स्टेटहुड का दर्जा देंगे, लेकिन उन्होंने ये कभी नहीं कहा कि चुनावों से पहले या चुनावों के बाद। जम्मू कश्मीर के लोग तो कहते हैं चुनावों से पहले चाहिए, लेकिन उन्होंने ना तो पहले कहा ना बाद में कहा। इसलिए जम्मू कश्मीर के लोग जो है वो आधे में लटके हैं, उन्हें नहीं पता कि उन्हें पहले मिलेगा या उन्हें बाद में मिलेगा। हाँ, लेकिन उन्हें इतना जरूर पता है कि विधानसभा चुनाव होंगे, असेंबली चुनाव होंगे, उन्हें उनकी चुनी हुई सरकार मिलेगी। इसलिए मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर जो रीजनल पॉलिटिकल पार्टीज हैं या जितनी भी तमाम पार्टीज हैं उनके पास उनके सिंबल होते हैं, लेकिन अनरिकग्नाइज्ड पॉलिटिकल पार्टीज के पास उनके सिंबल नहीं होते। इसलिए साफ तौर पर कहा गया है कि वो आएं और अपना अपना यहाँ पर एप्लीकेट फॉर्म जो है वो जमा कराएं, ताकि उन्हें जो है हम यहाँ पर सिंबल जो है वो दे सके। तो फिलहाल आपको करना क्या है उसके बारे में बात करते हैं, क्योंकि आप जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी में रहते हैं, आपका सपना है, आप असेंबली इंतखाबात में खड़े होने वाले हैं, इसीलिए आपको ये बताया जा रहा है कि एक ऑफिशियल स्टेटमेंट जो है वो जारी की गई है। यहाँ पर under para ten B of the election symbol reservation and allotment order 1968 any registered unrecognised political party can apply for a common symbol, और इसीलिए जो है कॉमन सिंबल के लिए यहाँ पर अप्लाई करना होगा। लेकिन आप जानते हैं कि model code of conduct Lok Sabha चुनावों के नतीजे आने के बाद अपलिफ्ट हो चुका है, लेकिन बताया यह जा रहा है कि अमरनाथ यात्रा जो है वो शुरू होगी उनतीस जून से, और अमरनाथ यात्रा जैसे ही खत्म होगी वैसे ही जम्मू कश्मीर में चुनाव हो सकते हैं। ये मैं नहीं कहती, ये सोर्सेज कहते हैं, और सोर्सेज ये भी कहते हैं कि इसी जून के आखिरी दिनों में, यानी जून का महीना चल रहा है और जून के महीने के आखिरी सप्ताह में मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट जो है वो लग सकता है। तमाम लोगों को इंतजार है, क्योंकि मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट की बात करते हैं कि मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट अभी हटा था और अभी जो है मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट जो है वो लग जाएगा। तो फिलहाल के लिए जितने भी लोग इस खबर को सुन रहे हैं, मेरी उन तमाम लोगों से गुजारिश है, ये वही लोग हैं जिन्होंने इंतजार किया जम्मू कश्मीर में चुनाव होने का, ये वही लोग हैं जिन्होंने सुबह शाम एक ही गाना गाया कि हमें हमारी चुनी हुई सरकार चाहिए, ये वही लोग हैं जिन लोगों को चाहिए कि अब हमारे बारे में सरकार सोचे, ये वही बच्चे हैं जिन बच्चों को जॉब्स नहीं मिल रही। लेकिन जिस तरह से मैं आपको बता दूं कि प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस हम सब ने देखी, क्योंकि जब तक वो प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं हुई थी हम सबको ऐसा लग रहा था कि जम्मू कश्मीर में लोकसभा और असेंबली चुनाव जो है वो एक साथ होंगे। लेकिन क्या कह दिया गया इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की तरफ से कि हमारे पास ऐसे रिसोर्सेज नहीं है, हमारे पास इतनी फोर्स नहीं है कि लोकसभा और असेंबली चुनाव जो है वो साथ में हो सके। अलग अलग हुए, लोकसभा हो गए, असेंबली वाले अब होने वाले हैं, लेकिन आप लोगों को आपकी चुनी हुई सरकार मिलेगी। आप लोगों की क्या राय है, आप लोग उस राय को रखिएगा। और फिलहाल GoodNews है जम्मू कश्मीर के तमाम लोगों के लिए कि असेंबली के चुनाव होने वाले हैं और जम्मू कश्मीर में अब चुनावी माहौल गर्म रहेगा। लेकिन आप लोग किसका पलड़ा भारी करने वाले हैं ये आप लोग जानते हैं, लेकिन आप लोगों को आपका हक जो अगस्त पाँच दो हज़ार उन्नीस के बाद आप लोग तरस गए थे कि चुनाव कब होंगे, वो अब होने वाले हैं। और आप लोग इस खबर को शेयर करें ताकि तमाम लोगों तक पहुंचे। और ये इलेक्शन कमीशन ने तैयारी कर ली, आप लोग किसको चुनने वाले हैं, तैयारी आपको करनी है। तमाम अपडेट्स के लिए Jammu Bulletin न्यूज को लाइक और फॉलो करना ना भूलें।